कि देखे डारेक्ट इश्ख के जो गाने हैं वो डारेक्ट इश्ख की ही तरह है और जैसा कि आप जानते हैं कि आज कल लोगों के पास टाइम कम है बहुत सारी चीज़े करनी है और चोटी सी जिंदगी हमेशा होती थी लेकिन अभी करने के लिए बहुत जादा है दुनिया जो है वो बहुत छोटी हो गई है इनरसेंस हमारी अप्रोच जो है वो बढ़ गई हूं तो हर चीज़े डारेक्ट होने लगी है जैसे अभी आप जैसे हम पहले स्टगल करते थे तो ऑफिस ऑफिस जाते थे अभी आप पॉन पर बात कर सकते हैं वाट्सब कर सकते है मेल कर सकते हैं तो उसी लिए ये फिल्म भी हमने छोटे से टाइम में बहुत सारी चीज़े दिखाने कोशिच की और बहुत सारी चीज़े डारेक्ट है अब अब वो जमाना नहीं है कि हम जो है बस इस्टोप पर खड़े रहें लेकर या बोनने के लिए तो अब यह सब डा लगा के हम जो करते हैं उसको जाधा टाइम दें तो मेरी हाल से वो अच्छा होगा तो इसलिए ये फिल्म जो है वो डारेक्ट इश्क है और हम मतलब इसका थीम वही है कि इश्क मतलब जो इश्क तक पहुंचने में ताइम ना लगा इश्क करने के बाद हम इश्क करें करें से किकी देखियो ना इस मुशच का संग पर सिने कि इस बाद बाल्र ृ श्क्राम जोने रहे हैं अभी मैंने एक फिल्म की मैंने की है कोशिष की ये तुझे यात कर लिया है तो पोईट्री है इस फिल्म में भी आप जब गाने सुनेंगे तो जैसे यही गाना है इसमें गाना है तेरा नाम आते ही दास्ता में मेरी कुल फियां खुल गई है जबापे मेरी जिसन से अंगडाईया जड़ने लगी होट से सिस्किया नीचे गिरने लगी तेरा इश्क ते हैं अब ठीख है कँछ गौना होते हैं तो चैन्ज हुए अब सबढोत जोगी है तो अगुकि ऐसे अ और कि ऐसा नहीं होगी तो आप अच्छी पॉजितिस अंगे किसी एप तो इसा नहीं है बहुत लोग अच्छा काम कर भी रहे हैं हमने भी कोशिश की अच्छागरनेकि पहुत हो कर रहे है, कि पोटरी खुप भी रहे हैं। तो ऐसा नहीं है, पोटरी कहीं झाएगी। आप बेफिकर रही है। यह मैं आप से बड़े गॉड़े कोफिदेंस के साथ थोल्ला हूँ कि वुट रहे गी। इस वापता पहलो हो उैंट पर आपके आपको शाही है। देखिए, आपको शायद पता नहीं है, मैं आपको बता दूँ, आपकी जानकारी किलीए कि ये फिल्म मैंने ही लिखि है। हाँ, इस फिल्म की स्टोरी स्किल्म पे डायलोग्ग 허続, मैं नहीं लिखे हैं। तो उसी के हिसाब से, according to film, मैंने गाने लिखे हैं, यह पहली फिल्म है, मेरी as a skip writer, जो रिलिज हो रही है, अभी मैं और बी कही काम कर रहा हूं, बट यह मेरी पहली फिल्म है, तो मैंने कोशिश की है, क्योंकि बाकी जो फिल्मे मैं करता हूं, तो मैं चुकि बहुत, मैं उसम मैं आपको एक चीज और बता दू, मैं एक पोईट पहले हूं, मैं एक शायर हूं, तो मैं कोशिश करता हूं, कि मेरी पोईट्री बेवजा, फिल्म को जिसकी ज़रूद नहीं है, वो ना हो, क्योंकि फिल्म में कोई भी चीज ज़रूद से ज़्यादा होती है, तो वो नु जिए बिल्कुल फिल्म है, कॉमर्शल फिल्म है, शायराना फिल्म नहीं है, ये एक म्यूजिकल फिल्म है, जो लव स्टोरी है, म्यूजिकल फिल्म है, और एक रोक स्टार, जो हमारी हिरोईन है, लड़की है, डोली पांडे, उसके इर्दगित पूरी फिल्म घुमती है, तो आउट हैंड अउट इन ऊट कॉमर्शल फिल्म है, फोई शायराइफर फिल्म नहीं है देखिए, मैं एक राइटर हूँ, तो मेरा फुल जोब यही है तो मेरे पास गाने काही में काम करता था और मैं बाती ताइम जो बच्ता था मैं जाता रहता हूं मैं जाता रहता हूं मुशायरे बढ़ना है ओलको फिंडिया यहाँ तो मेरे बास टाइम था क्योंकि फिल्म के जो गाने होते हैं वो दो पांस दिन में खता हो जाता है बहुत मैंने काफिल ठायम था वाइन था जो कि एक स्कृ। मुझे खयाल तो आते हैं, मुझे खयाल आते हैं मैंने उन खयालों को एक अच्छी स्कृ। अच्छी में डालने की कोशिश की है कि ए वहाँ यू पी के साड़ाटन्न मैं यूपे से बिलोंग करता हूं तो वहां के जो नुएंसे हैं चोटे-चोटे तेकि कोई भी कहानी दुनिया में बहुत नहीं होती है और खास्तों से हमारे बॉलीवुड में इतनी फिल्में बनती हैं उसमें बहुत एक्सपरिमेंट जो है वह हम नहीं कर सकते कुछ चीजे सब्सक्राइब करया कर दूसमेशने घर जएयिन दूसमें नुटाचा करता है तो इसके चठालव मुझा सब्सक्राइब के लोगों को नहीं कर दो वह कॉशिछ occupy तो वह इसमें य 통d tääड कि लो हो ऑग्यों करता हूं तो उसके जड़न आखित तो रहरता हैं वह इंशालला ब मेरी परसनल लाइफ तो बडी डिफरेंड है वो तुष्प को मतलं होता हिजो एसा नहीं है कि दो किसी कि लाइफ में कुछ नहीं है सबकी में होता है, मेरी में है, मैं भी इस सु धुनिया गाद मी है, तो ऐसा कुछ नहीं है, मैंने आउट एड़ आउट मैं आपको बताया कि मैंने कॉमर्शल सोचा है, कि लोगों को मजा आए, फिल्म देखके जो लोग आते हैं, अपना टाइम देते हैं, पैसे देते हैं फिल्म को, तो उसमें कुछ लेके जाए, इंटरटैन्मेंट लेके जाए, अगर हम कुछ मैसिस दे रहे हैं, थोड़ा बोट कही है, तो भो लेके जाए, और मस्ती मजाओं फन वो लेके जाए है तो वो हमने कोशिश कि है इसमें डाले की कोई सच्चाई इसमें मतलब कोई सच्ची घड़ना भी फिल्म नहीं है और इसमें हमने डालने की कोशिश कि तो नोइंस इसमें को मजा आये लिक अब लुए जी जी देखिए मेरा ये मानना है कि हमारे यहां की जो औरियंस है वो बहुत समझदार है इस्टार्स नो डाउट आपकी फिल्म को इनिशल लगा देते हैं लेकिन उसके बाद फिल्म तो चलती है वो कहानी पर चलती है फिल्म पे चलती ही, आपने फिल्म क्या बनाई है, आपने देखा भी होगा, आपने बहुत सारे रिरट देखे होंगे, या आप तो इंडुस्री मे हैं तो देखते आ रहे होंगे तो मैंने कोशिश यह कि जो कि जब मैं आया था नया नया तो मैंने राइटिंग भी जिरो से ही शुरू की थी और मैं करते करते मैंने बाजुरो मस्तानियो वजी तक का सब पर तै किया और इंशाला आगे भी मैं जब चीजे आएंगी तो आपको बताऊगा में कर रहा हूं तो मैं चाहता हूं कि कोई भी चीज शुरू से ही शुरू की जाए तो मैं वो भी यहीं से शुरू कर रहा हूं और चुकि मुझे यतिन है कि हमारी जो कहानी है वो बहुत अच्छी है और इंशाला लोग पसंद आएगी जिस लेवल पर भी हमने फिल बनाई है जितनी तो मैंने शुरू किया है और हम सबने मिल के मैंने मेरे डिरेक्टर हैं मेरे प्रिडूसर्स हैं सबने मिल के बहुत अच्छा काम किया है इसमें पूरी टीम एक आदमी का यह काम नहीं है पूरी टीम में रजी जी ने इतना अच्छा काम किया है अर्जुन भाई ने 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 मेशनानों के रिजिए हुआ है बहुत ही डिफन्ट है और वह बहुत ही ए disp drink और जो जो सब किम्स सब के महना से बनी है मुझे ऐसा लग रहा है कि हमने जो एक छोटा सा काम किया है यह सरूर बड़ा और हम इससे एक दो पी चार पांच से भागंर ने ऐसा जैके पहले बाद तो यह फिल्म यूं देहें गिंग यह नहीं लिक्क है यह मैं यह ज़ाओंगा के लोग इसलिए देखें और दूसरी बात यह है कि हमने इसमें मैं फिर अगेन वहीं कहूंगा बट वही, जैसे आपकी कहानी, आपकी लाइफ की भी वही कहानी होगी, वही करेक्टर्स आये होगे, चुकि वही दुनिया है, मेरी भी वही है, लेकिन हमारा उसे कहने का जो अंदाज बया होता है, कि हम उसे कैसे कहते हैं, कैसे बताते हैं, नरेशन जो हमने फिल्म में दिया वो different है, वो nuances है मुझे लगता है कि इसलिए audience इस film को देखेगी और मज़ा लेगी Thank you so much